तो गाइस अगर आप यूज करने जा रहे हैं लूमेन, वीरे, एंसकेप जैसे रेंडरिंग सॉफ्टेर को जो काफी हेवी होते हैं और उसके लिए कोई नया सिस्टम प्लान करने जा रहे हो तो ये वीडियो उनके लिए है बिट्विन ये वीडियो प्रोफेशनल और अगर अब कॉलेज के अभी स्टुडेंट ही हो तो ये वीडियो आप देख सकते हो अपने लाप टॉप या फिर पीसी को बिल्ट करवाने से पहले अगे बढ़ने से पहले अगे बढ़ने से पहले अगर आपने चल पर हो नहीं तो चल्को कर लो सब्सक्राइब बैल एकुन को के उपर प्रीमियम कोर्स बन चुके हैं आप चाहो तो ले सकते हो वाटसेप पर डिरेक्ली कॉंटेक करके सो यहां पर चलो आगे बढ़ते हैं जो मारा टॉपिक है उसको समझते हैं सो कोई भी सौफ्टर को आप पहले देखो कि उसकी मिनिमम रिक्वार्मेंट और मैक्सिम रिक्वार्मेंट गोन गयूँहां पर कॉन्कुलिजन पर आएंगे और उसके बाद भी हम देखेंगे कि कैसे आपको करना है कि क्या लेना है psychopath बाद करो ल्ूमियल की दर चींट है वह यहां पर फॉी प्रोजेक्ट वाइस की गई हैं चीजों को सो मिनिमम मतलब छोटे मोटे यहां पर मेंशन भी आप इसको ऐसा देख सकते हो नीचे इन तीनों का लिंक मिल जाएगा यहां पर रिक्वार्मेंड वाला ही आपको लेना चाहिए क्योंकि आप धीरी-दीरी ग्रो करोगे अपने ज यह रिक्मेंडे होता है बात करते हैं तो यहां पर 11GB ग्राफिक्स आजाता है जो कि काफी साधा होता है और 64GB रैम हो जाता है बात करते हैं दूसरे आप वीरे अगर आप देखे तो प्रोसेसर कुछ दिया हुआ है प्रोसेसर मैंटर करता है आप वह भी चेक कर सकते हो आग अगर आप नया ले रहे हो तो नया वीरे चलाओगे और अब तक का जो लेटेस्ट वीरे है वो है वीरे 6 तो यहां पर जो हमारा ग्राफिक कार्ड का सॉलूशन है वह यहां पर मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि 6GB 4GB इतना तो चाहिए यह आपको ठीक है तो GPU यहां पर ए उसमें ग्राफिक्स नहीं होना चाहिए तो यह अन्वीडिया सब कुछ सपोर्ट करता है सारे सपोर्ट करता है एंस्केप कि अगर बात कर ले तो जैसा ही आप जानते हुए सॉफ्टर बहुत सिंपल और एलिकेंट है तो इसके उपर भी कोड सिफ बना हुए बहुत प्यार और बहुत डिटेल में समझा रखा है मैंने अगर आप अनिमेशन और फॉटे रिलिस्टिक कुछ भी सीखना चाहते हो यहां पर ग्राफिक कार्ड आपके एंवीडिया का और फॉर्ट इबी मिनिमम चाहिए इस साफ्टर की परको सबसे ची यही लगती है सबसे कम में यह अ बेसिकली मैं डिरेकली बताओ तो लूमियन को टक कर देता है हाँ एनिमेशन में कैसा होता है कि एंस्केप में कुछ बाउंडरी हैं आप हुमिन्स को रन नहीं कर सकते कार नहीं चला सकते बाकि अगर अगर रेंडर के बारे में बात करो अनिमेशन के बारे में बात करो तो बहुत जल्दे निकालता है और बहुत अच्छी क्वालिटी निकालता है तो यहां पर नेक्स्ट आपके पास मिलता है ग्राफिक काड वह है फोजेवे का आपने यह तो देख लिए कि क्या होना से अब बात करते हैं कि कैसे और अच्छे को हम फिल्टर कर सकते हैं यह तो गया है इसमें आप आजाओगे इस आर्टेक्स वाले आप्शन पर आप इसको एडवांस ही रहने देना जो भी आप ग्राफिक्स आप डिसाइड करना चाहते हो अगर कोई माइन में अपने सेट कर रहा है तो आप यहां पर उसका बेंचमार्क चेक कर सकते हो जैसे मेरे पुरान से जो मेरे बेंचमार्क बनता है वो बनता है 15,244 तो अब भी यहां पर अगर आप इसको क्रॉस करते हो तो यह आपको हाइए एंड स्कोर्स दिखा रहा है जो सबसे जादा हाइए परफॉर्मेंस है इनको डेरेक्ली फिल्टर कर सकते हो जैसे यहां पर आपको देखने को जाओ से मैं सिस्टम बिल्ट करवाया था डिजिटल ओशन करके है नहरू प्लेश में शॉप है यह कोई प्रोमोशनल वीडियो नहीं है आपकी चोईज आप कहीं से भी लो बट वह ऑफिशल है MSI के वेबसाइट पे भी उनको सारी डिटेल से इसा मेंशन है आप ले सकते हो ट्रस्ट वर्थ है और काफी डिटेल उनके प्रोड़क काफी अच्छे जैन्वेन है चीक है यहाँ पर कैसे आभी आगे बढ़ते हैं यहाँ पर एक आपको तरीका समझ मैं यह वेबसाइट बात करते ही जो मेरा खास परसनल बेस्ट है वो यह है वीडियो कार्ड तो एंड प्रोसेसिंग करने वाले हैं इनके बेंचमाक यहाँ पर गिवन है आपके पास आप डिरेकली जंप कर सकते हो यहाँ से अपने लिस्ट को फाइंड आउट कर सकते हो ठीक है बस ध्यान रखना आपको यहाँ पर क्या चेक करना है वो है मिनिमम रेक्वार्मेंट जो मै यहाँ पर search for your CPU model यह भी option मिल जाता है वीडियो कार्ट पर जाओगे वीडियो कार्ट बिसिकली वही है जो आपकी GPU होती है हाँ एंड पर जाओगे तो आपने देखा अभी यहाँ पर जो मेंचन है 4090 है और इस्टिल अभी भी यहाँ पर 4090 ही जीत रही है ठीक है इस दरीके सब्सक्राइब कर सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मेरा ग्राफिक कार्ड है 25344 इतना बेंचमा कभी मेरा है और मुझे अपने प्रोजेक्ट में अच्छा कासा स्पीड देखने को बलता है तो यह था इस वीडियो में अगर आपको यह डिटेलिंग समझ में आई करो लाइक और सब्सक्राइब कोई नई वीडियो आप चाहते हो तो आप ऐसे कमेंट कर सकते हो जब तक के लिए जलते हैं थेंकिए फो वाचिंग वीडियो गुडबाइब